स्वागत है आप सभी को Gyapan academy के इस नए Chemistry Objective क्लास में। जी हाँ, आपका क्लास टेंथ बोर्ड एग्जाम में केमिस्ट्री जहाँ से ऑब्जेक्टिव बहुत ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलता है। फाइनली हम आज के इस केमिस्ट्री के सारे के सारे ऑब्जेक्टिव लेकर के आ गए हैं, जो कि संपूर्ण Chemistry Objective इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, ये बहुत ही ज़बरदस्त और मैराथन वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखिए। आपको देखने के बाद आपको अपने पढ़ाई का अंदाज़ा भी लगने वाला है और साथ ही साथ अगर आपको क्वेश्चन हो सकता है कि कोई क्वेश्चन के साथ आप नए हो तो वो क्वेश्चन आपको याद हो जाने वाला है और आने वाला बोर्ड एग्जाम आपके लिए सबसे बेहतर हो जाने वाला है। तो चलिए बिना देर के सेशन की शुरुआत करते हैं। So let's go to start. यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि सोडियम सल्फेट, देखिएगा ज़रा ध्यान से, sodium sulphate N A two S O four और B A C L two barium chloride, ये दोनों आपस में अभिक्रिया करके बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड बना रहे हैं। तो ये पूछ रहा है कि ऊपर दी गई रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है। तो यहाँ आपको दिए गए ऑप्शन है संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया और द्विविस्थापन अभिक्रिया और कि इनमें से कोई नहीं। तो आपको सही उत्तर बताना है। तो यहाँ पर देखिए, पहले तो संयोजन अभिक्रिया के बारे में समझ लीजिए। जब कोई दो तत्व आपस में मिलकर के एक नए कंपाउंड का निर्माण करते हैं ना, तो वो संयोजन अभिक्रिया कहलाता है। और वियोजन में क्या होता है ना कि एक बड़ा यौगिक टूट करके, ठीक है ना, वियोजन माने होता है टूटना, एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है। तो इस प्रकार की घटना, इस प्रकार की अभिक्रिया वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। और यहाँ पर द्विविस्थापन अभिक्रिया में, जैसे कि मैंने कंटेंट वाली वीडियो में मैंने समझाने की कोशिश किया है, द्विविस्थापन अभिक्रिया में होता यह है कि दोनों तरफ कंपाउंड देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा, दोनों तरफ कंपाउंड देखने को मिल जाए तो समझ जाइएगा कि वो द्विविस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। इसलिए इस पहले क्वेश्चन का, पहले क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, द्विविस्थापन अभिक्रिया है। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए, ये बिहार बोर्ड 2016 एनुअल एग्जाम में पूछा गया था। यहाँ पर देखिए, कॉपर ऑक्साइड और हाइड्रोजन को, ठीक है ना, अभिक्रिया के फलस्वरूप कॉपर और एच टू ओ मिल रहा है, किस प्रकार की अभिक्रिया है। देखिए रिडॉक्स रिएक्शन आप पढ़े होंगे ना, जिसमें किसी, देखिए ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है ना, ऑक्सीकरण कहलाता है, और ऑक्सीजन का बाहर निकलना अवकरण कहलाता है, और ऑक्सीकरण को ही उपचयन भी कहते हैं और अवकरण को अपचयन कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, अच्छा उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है। उदासीनीकरण जब एक प्रबल अम्ल प्रबल क्षार के साथ अभिक्रिया करता है ना, तो जो पदार्थ प्राप्त होता है ना, तो उसे हम उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। मतलब कि अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करने के फलस्वरूप लवण तथा जल का निर्माण करते हैं ना, तो इस प्रकार की रिएक्शन को हम लोग उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। और जब ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों घटना एक साथ देखी जाती है ना जिस अभिक्रिया में ना, उसको रिडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर क्या है, कॉपर ऑक्साइड है और यहाँ पर हाइड्रोजन है, ये दोनों आपस में अभिक्रिया कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है ना, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कॉपर क्या हो रहा है, अकेला पड़ जा रहा है, यहाँ पर हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन जुड़ जा रहा है। तो आप बताइए कि ये किस प्रकार की अभिक्रिया हुई। तो दो का सही उत्तर हो जाएगा अपचयन, अवकरण, यानी कि यहाँ पर कॉपर का क्या हुआ, ऑक्सीजन से बाहर निकलना हुआ, ठीक है ना। तो जब ऑक्सीजन बाहर निकल गया तो हम क्या बताए थे कि जब ऑक्सीजन किसी तत्व से बाहर निकल जाता है तो अवकरण की घटना होती है, अर्थात अपचयन की घटना होती है। और जब किसी तत्व के साथ ऑक्सीजन आकर के जुड़ता है तो वहाँ पर उपचयन की घटना होती है, अर्थात उसे ऑक्सीकरण कहते हैं। तो चलिए यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, दो का ऑप्शन बी, ठीक है। अब चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए कॉपर और ऑक्सीजन आपस में अभिक्रिया करके कॉपर ऑक्साइड बना रहा है, तो बताइए दी गई रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है, तो आपको बताना होगा। बताइए अपघटन है कि ऑक्सीकरण है कि उदासीनीकरण कि अवक्षेपण। तो यहाँ पर मैंने आपको थोड़ी देर पहले यही समझा रहा था कि वियोजन कहिए या अपघटन अभिक्रिया कहिए, जब एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके, एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है तो विभक्त होने की घटना यह अपघटन कहलाती है। तो पहला तो ये होगा नहीं, ठीक है, ये तो होगा नहीं। ऑक्सीकरण जिसमें ऑक्सीजन का संयोग हो, तो बताइए यहाँ उदासीनीकरण जब अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करते हैं ना, तो इस प्रकार की अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया, यानी एक प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार आपस में मिल जाए ना, तो मिलने के बाद क्या होता है ना, मतलब समझिए तो इस प्रकार की अभिक्रिया, ठीक है ना, जब लवण तथा जल का निर्माण होता है तो इस प्रकार की अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया करना, माने उदासीन हो जाता है मामला, ठीक है ना। यानी सोचिए तो यहाँ पर तीन का सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए, तो तीन का सही उत्तर हो जाएगा, अभी थोड़ा देर पहले मैंने जब बता रहा था कि किसी तत्व में जब ऑक्सीजन आकर के जुड़ता है ना, तो उपचयन कहिए या ऑक्सीकरण कहिए, तो यहाँ पर क्या हुआ, कॉपर और ऑक्सीजन आपस में संयोग किया ना, तो कॉपर में ऑक्सीजन जुड़ा है ना, तो एक प्रकार की ये ऑक्सीकरण की घटना हो गई, इसलिए ऑक्सीकरण हो जाएगा, ठीक है ना। अब चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा चार का। देखिए फेरस ऑक्साइड और अल्युमिनियम को एक साथ अभिक्रिया कराया जा रहा है ना, तो A L two O three यानी बोलिए तो अल्युमिनियम ट्राईऑक्साइड और फेरस का निर्माण हो रहा है। तो बताइए ऊपर दी गई रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है, बताइए किस प्रकार की है। तो चार का सही उत्तर बताना है आपको। तो वियोजन है कि संयोजन है कि विस्थापन है कि द्विविस्थापन, और मैंने चारों के बारे में बता दिया कि वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं और द्विविस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो आप बताइए इसमें का सही उत्तर बताइए। ये जो ऊपर देख रहे हैं ना आप समीकरण को, जिस अभिक्रिया को आप देख रहे हैं उसके फलस्वरूप आपको दिए गए ऑप्शन में सही उत्तर ढूंढना है। तो चार का सही उत्तर बताइए क्या होता है, तो चार का सही उत्तर हो जाएगा विस्थापन अभिक्रिया। अच्छा देखिए विस्थापन अभिक्रिया और द्विविस्थापन को पहचानने का एक ट्रिक मैं बता रहा हूँ। अगर एक तरफ तत्व, देखिए एक तरफ तत्व और दूसरे तरफ सिंगल तत्व है, तो दोनों तरफ तत्व तत्व है, तो जो कंपाउंड का निर्माण होता है तो ये दोनों तरफ तत्व रहेंगे ना, माने सिंगल तत्व सिंगल तत्व, तो ये संयोजन अभिक्रिया। और सुनिए एक तरफ यौगिक, ठीक है ना, एक तरफ यौगिक और दूसरे तरफ तत्व, तो ये, ये जो होता है ना एक तरफ यौगिक और दूसरे तरफ तत्व, सिंगल तत्व, तो समझिए कि ये एक विस्थापन अभिक्रिया है। और सुनिए अगर यौगिक रहे, यौगिक रहे और प्लस यौगिक रहे और दोनों के बीच अभिक्रिया के फलस्वरूप कोई फिर यौगिक, डबल यौगिक या ट्रिपल यौगिक का निर्माण हो रहा है, तो दोनों तरफ यौगिक मिल करके अगर अभिक्रिया में भाग ले रहा है ना, तो वो समझिएगा द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो यहाँ पर अब आप समझ जाइए, मैं जो बताने की कोशिश किया, आपको समझाने की कोशिश किया, जो संकेत देने की कोशिश किया, उसके फलस्वरूप आप जो आंसर निकल करके आएगा वो होगा विस्थापन अभिक्रिया, यानी चार का C is the right answer. अब आइए पाँच नंबर क्वेश्चन। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि कॉपर ऑक्साइड और हाइड्रोजन को एक साथ जब माने गर्म किया जाता है या अभिक्रिया कराया जाता है तो कॉपर और डाई हाइड्रोजन ऑक्साइड बन रहा है, यानी हाइड्रोजन ऑक्साइड बन रहा है। तो बताइए ऊपर दी गई रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है, बताइए। अपचयन के विस्थापन के अपघटन के उपचयन, बताइए। तो पाँच का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, अपचयन हो जाएगा। अपचयन क्यों होगा बताइए, अपचयन को अवकरण भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर फिर वही क्वेश्चन रिपीटिंग हो गया है कि कॉपर से ऑक्सीजन बाहर निकल रहा है।
अब यहाँ छह नंबर प्रश्न को देखिए, अभिक्रिया यानी कि लेड ऑक्साइड है और कार्बन है, ये दोनों आपस में अभिक्रिया कर रहे हैं ना, तो लेड अलग हो जा रहा है, माने लेड अपने आप में अलग हो जा रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्माण हो रहा है। तो ये निम्नांकित में से कौन सा कथन सत्य होगा? तो यहाँ पर बताइए क्या हो रहा है, ठीक है ना। लेड तो अलग हो गया, कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है, तो किसी भी तत्व के साथ ऑक्सीजन जुड़ना तो ऑक्सीकरण कहलाता है। तो अब आप बताइए कि हो क्या रहा है, क्या सीसा अपचयित हो रहा है? बताइए, क्या कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है, क्या लेड ऑक्साइड अपचयित एवं कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है, या इनमें से कोई नहीं? तो छह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए अब मैं बता रहा हूं कि कैसे। ऑप्शन सी, लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है, यानी जो लेड ऑक्साइड है ना ये अपचयित हो रहा है, यानी इसमें से ऑक्सीजन बाहर निकल रहा है, और जब ऑक्सीजन बाहर निकलेगा ना तो अवकरण की घटना कहलाता है, अर्थात अपचयन की घटना कहलाता है। इसलिए लेड ऑक्साइड, लेड अलग हो गया, ऑक्सीजन बाहर निकल गया, तो लेड का क्या हुआ, अपचयन हुआ, अर्थात लेड ऑक्साइड अपचयित हुआ। तो यहाँ पर ये हो गया। और कार्बन उपचयित हो रहा है, यानी कि कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है, ठीक है ना, कार्बन के साथ, कार्बन के साथ अगर ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो समझिए तो कार्बन का ऑक्सीकरण हुआ, अर्थात ये कार्बन उपचयित हो रहा है। तो इसलिए option C is the right answer. अब आइए जो 2018 में पूछा गया था, बहुत ही ज़बरदस्त ये सेशन होने वाला है। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिना मजाक समझे, अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिना स्किप किए अगर पूरा ध्यान से देख लेते हैं ना, तो मैं गारंटी दे रहा हूँ ना कि इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आपको बिहार बोर्ड के क्वेश्चन में छपने वाला है। ध्यान से सुनिएगा, मतलब ये क्वेश्चन सब इसी से रहने वाला है। बहुत ज़बरदस्त हमको लगा कि ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया है, तभी मैं आपके साथ ये शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए जिंक है और कॉपर सल्फेट है, ये दोनों आपस में अभिक्रिया हो रही है, तो जिंक सल्फेट और कॉपर का निर्माण हो रहा है, ठीक है। तो बताइए किस प्रकार की अभिक्रिया, बताइए आप, क्या संयोजन है, विस्थापन है, द्विविस्थापन है कि वियोजन है? और मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि जब तत्व तत्व आपस में मिलकर के अभिक्रिया करते हैं ना, तो इस प्रकार की अभिक्रिया संयोजन कहलाती है। और जब एक यौगिक, ठीक है ना, एक यौगिक और एक तरफ तत्व रहेगा, सिंगल तत्व, तो वो विस्थापन होगा। और जब दोनों तरफ यौगिक रहेगा ना तो द्विविस्थापन होगा। और एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाएगा तो वियोजन अभिक्रिया होगा। तो आप खुद ही देख करके बताइए कि यहाँ पर क्या है, एक तत्व और यहाँ पर एक कंपाउंड है, यानी एक यौगिक है, और दोनों मिलकर के जो अभिक्रिया के फलस्वरूप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं ना, तो ये बताइए कि किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो सात का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, विस्थापन अभिक्रिया। और विस्थापन अभिक्रिया को एकल विस्थापन अभिक्रिया के भी, एकल विस्थापन अभिक्रिया के नाम से भी हम लोग जानते हैं। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न, तो बात करते हैं, अगला प्रश्न हमारा है आठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन समीकरण असंतुलित है? असंतुलित का तात्पर्य है कि दोनों ओर परमाणुओं की संख्या बराबर नहीं है, मतलब कि जिसका मेजरमेंट बराबर नहीं होता है उसको असंतुलित कहते हैं, और जिसका मेजरमेंट यानी दोनों ओर परमाणुओं की संख्या माने अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक और अभिका-, अभिका-, अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पाद जो होता है ना, दोनों ओर परमाणुओं की संख्या अगर बराबर है तो उसको संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका आठ का सही उत्तर हमको दिख रहा है ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी कैसे हो जाएगा, ये तो आपको पूछने का पूरा का पूरा अधिकार है। तो देखिए यहाँ पर मैं समझा रहा हूँ, यहाँ पर देखिए पीबी यानी लेड एक पीस है तो यहाँ पर भी एक पीस है, चलिए ये तो जायज़ बात है। नाइट्रोजन एक पीस है तो यहाँ पर भी एक पीस है, ये भी जायज़ लगा। लेकिन ऑक्सीजन तीन दूना छः पीस है तो यहाँ पर दो दो चार एक पाँच, यहाँ पर नाजायज हो गया, इसलिए option C is the right answer. अब बात करते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर, निम्नलिखित में कौन समीकरण संतुलित है, यानी कि दोनों और परमाणुओं की संख्या बराबर है, यानी मेजरमेंट अच्छी है, यानी अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक और अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पाद का मेजरमेंट दोनों देखा जाए तो बराबर है, यानी कि कांटा एकदम एकदम बीच में है, तो समझिए तो संतुलित है। तो इसमें नाइन का सही उत्तर जो हमें दिख रहा है वो ऑप्शन बी दिख रहा है, ऑप्शन बी दिख रहा है। यानी देखिए यहाँ पर नाइट्रोजन और नाइट्रोजन दो पीस हो रहा है ना, तो यहाँ पर दो पीस नाइट्रोजन है, यहाँ पर हाइड्रोजन चार पीस है ना बाबू, तो यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन चार पीस है तो हाइड्रोजन दो, और यहाँ पर हाइड्रोजन चार पीस है, तो यहाँ पर संतुलित, एक मिनट, हाइड्रोजन चार पीस है और यहाँ पर हाँ, तो यहाँ पर देखिए दो या दो चार पीस यहाँ पर हाइड्रोजन है और प्लस ऑक्सीजन यहाँ पर दो पीस है ना, ये ऑक्सीजन ये दो ऑक्सीजन के लिए भी काउंट होगा, तो यहाँ पर भी दो ऑक्सीजन है, ठीक है ना। और यहाँ पर नाइट्रोजन नाइट्रोजन दो पीस हो गया, हाँ, तो option B is the right answer. फिर से समझ लीजिए, देखिए नाइट्रोजन और नाइट्रोजन दो पीस है तो यहाँ पर नाइट्रोजन दो पीस हो गया, ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन चार पीस है ना, तो दो दो चार पीस हाइड्रोजन यहाँ हो गया। अब देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर ऑक्सीजन दो पीस है ना, तो ऑक्सीजन इसके लिए भी दो साबित होगा, अगर हाइड्रोजन के लिए दो है तो ऑक्सीजन के लिए भी दो होगा, तो इसलिए ऑक्सीजन दो पीस है, ठीक है। तो option B is the right answer. अब बात करते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दस नंबर, निम्नांकित में कौन समीकरण संतुलित है, यानी कि ये भी वही सवाल पूछ रहा है, देख करके आप बताइए। तो दस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, यानी जिंक एक पीस है तो जिंक एक पीस है, हाइड्रोजन दो पीस है तो हाइड्रोजन दो पीस है, सल्फेट है तो सल्फेट है। चलिए option D is the right answer. अब अगला प्रश्न, समीकरण कैल्शियम कार्बोनेट, यानी जब इसको गर्म किया जा रहा है तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाता है। ये बिहार बोर्ड 2014 में पूछा गया प्रश्न है, संभावना है और जाहिर सी बात है कि बिहार बोर्ड ये क्वेश्चन पूछता है। तो बताइए किस प्रकार के समीकरण, क्या वियोजन है, क्या संयोजन है, क्या उभयगामी है, क्या प्रतिस्थापन है। तो मैंने बहुत मतलब क्या बताऊं, मैंने इसको कई बार मैंने आपसे बता दिया कि जब एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके, ठीक है ना, एक बहुत बड़ा यौगिक को जब तोड़ा जाता है ना, तो ये जब टूटता है ना तो इस प्रकार की प्रोसेस को हम लोग किस नाम से जानते हैं, वियोजन। वियोजन मतलब वियोग होना, टूटना। जब आदमी टूट जाता है ना तो समझिए तो वियोग, वियोग से वियोजन याद रखिएगा, यानी वियोजन से वियोग याद रखिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए कैल्शियम कार्बोनेट जब टूटता है तो दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो रहा है, यानी कि यहाँ पर दो भागों में विभक्त हो रहा है, यानी कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। तो जब एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो भागों में विभक्त हो गया तो बड़ा यौगिक के टूटने की प्रक्रिया को वियोजन कहते हैं, यानी ग्यारह का ए उत्तर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न बारह, जिंक और कॉपर सल्फेट आपस में अभिक्रिया कर रहे हैं तो किस प्रकार की अभिक्रिया, मतलब एक ही क्वेश्चन को बार बार घुमा फिरा करके और आपको बहुत ही अच्छे ढंग से मैं आपको तैयारी भी करा रहा हूँ, जरा सोचिए। तो देखिए जब एक तरफ तो, तो दूसरे तरफ क्या रहे, अगर यौगिक रहे तो ये एक प्रकार की क्या है, कहीं ना कहीं से विस्थापन अभिक्रिया है। अब चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, यहाँ देखिए ये एक तेरह नंबर प्रश्न को देख लीजिए, एच टू एस और आई टू, ठीक है ना, ये आपस में अभिक्रिया कर रहा है, ठीक है ना।
तो डाईहाइड्रोजन सल्फाइड और कहीं ना कहीं से आयोडीन मतलब भाग ले रहा है ना, तो क्या बन रहा है टू एच आई, मतलब कि हाइड्रोजन आयोडाइड प्लस सल्फर अलग हो जा रहा है। तो ये कौन उपचायक है, यानी किसके साथ ऑक्सीकरण की घटना हुई है, ठीक है ना, कौन उपचायक है, तो आपको बताना होगा। तो तेरह का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है ना, आयोडीन। चलिए अब अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, नीचे दी गई अभिक्रिया में कौन सा कथन सही है बताइए। कॉपर और ऑक्सीजन दिया हुआ है और दोनों आपस में अभिक्रिया करके कॉपर ऑक्साइड बना रहा है, तो कॉपर का क्या हो रहा है, कॉपर में ऑक्सीजन जुड़ रहा है, तो कॉपर में ऑक्सीजन जब जुड़ रहा है तो कॉपर का ऑक्सीकरण ही ना हो रहा है, तो इसलिए option A is the right answer. अब चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, पंद्रह नंबर देखिए, निम्नांकित में रेडॉक्स अभिक्रिया कौन सी है। रेडॉक्स मतलब जब ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण अवकरण दोनों घटनाएँ एक साथ देखी जाती है ना, तो उसको रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। तो आप इसमें देख लीजिए कि किसके साथ रेडॉक्स रिएक्शन हो रहा है, यानी किसके साथ ऑक्सीकरण अवकरण दोनों घटनाएँ देखी जा रही है। तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ देखिए हाइड्रोजन के साथ एक हाइड्रोजन निकल गया, तो हाइड्रोजन का निकलना क्या कहलाएगा बताइए, हाइड्रोजन का निकलना और ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है ना, ऑक्सीकरण घटना कहलाती है। और क्लोरीन, क्लोरीन के साथ हाइड्रोजन आकर के जुड़ रहा है, मतलब कि हाइड्रोजन का जुड़ना अवकरण हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि दोनों, यानी यहाँ पर ऑक्सीकरण भी हो रहा है और अवकरण भी हो रहा है, तो option B is the right answer. अब यहाँ पर देखिए सोलह का सही उत्तर क्या होगा, निम्नांकित में रिडॉक्स अभिक्रिया कौन है, फिर यही सवाल पूछा है घुमा फिरा करके, और समीकरण भले ही अलग दे दिया है, तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। अब चलिए अगला बात करते हैं प्रश्न, यहाँ पर देख लीजिए, श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है, किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया। तो ये जाहिर सी बात है कि जब हम लोग श्वसन करते हैं ना तो ऑक्सीजन का संयोग होता है, और जब ऑक्सीजन का संयोग होगा तो जाहिर सी बात है कि किसी भी तत्व में, ठीक है ना, ऑक्सीजन का संयोग होगा तो इसमें क्या होता है, फिर उसके बाद से वो जब बढ़िया से मतलब घूम फिर करके फिर वापस निकलता है ना, तो क्या होता है, मतलब उष्मा के साथ बाहर निकलता है, इसलिए श्वसन जो है ना एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाता है। अब यहाँ पर अगला जो प्रश्न है वो है उपचयन वह प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, ऑक्सीजन का योग होता है, हाइड्रोजन का वियोग होता है, यानी हाइड्रोजन बाहर निकलता है और इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, यानी ऑक्सीजन का संयोग होता है, बाकी सबका निकलना होता है। लेकिन अवकरण में क्या होता है, अवकरण में ऑक्सीजन का निकलना होता है और बाकी सबका जोड़ना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर अठारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिएगा, ठीक है ना, अठारह का डी। अब उन्नीस नंबर प्रश्न को जरा देख लीजिए, एक मिनट, हाँ यार, हाँ, फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग होता है, तो बताइए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो उन्नीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, हरा, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिएगा, ये दो हज़ार सोलह में पूछा गया था, देखिएगा ऑप्शन बी पूछ रहा है, सॉरी बीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि नाइट्रोजन ऑक्साइड एन ओ टू, ठीक है ना, के धुएँ का रंग कैसा होता है, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, भूरा, ठीक है ना। इक्कीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जरा देखिएगा, लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है, तो लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर इक्कीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, फेरस अब यहाँ पर देखिए फेरस ऑक्साइड, यानी बोले तो अगर इसका सही नामकरण करने की कोशिश कीजिएगा तो इसको कहेंगे ट्राईफेरस, ठीक है ना, टेट्रा ऑक्साइड। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखिएगा सिल्वर क्लोराइड A G C L two का रंग क्या है, सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है, तो 22 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी हरा, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिए, रासायनिक अभिक्रिया को व्यक्त किया जाता है, किससे किया जाता है भाई, संकेतों के रूप में, कि अणुसूत्रों के रूप में, कि समीकरणों के द्वारा, कि सरल सूत्रों के द्वारा। तो 23 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी समीकरणों के द्वारा। अब यहाँ पर अगला प्रश्न, सोडियम सल्फेट, ठीक है ना, और B S C L two barium chloride क्या कर रहा है, आपस में अभिक्रिया के फलस्वरूप बी एस ओ फोर और एन एस सी एल, मतलब बोले तो बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड बना रहा है। तो ऊपर दी गई किस प्रकार की ये अभिक्रिया है, तो आपको बताना होगा। तो 24 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी द्विविस्थापन, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले इसी के बारे में खूब बढ़िया से समझाने की कोशिश किया और आप समझ गए होंगे। और यही क्वेश्चन घुमा फिर अगर पूछ रहा है, काश ऐसा क्वेश्चन आपको 10-12 बार पूछ जाता तो आपका ऐसा ही नंबर मिल जाता। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन, जब मैग्नीशियम फीता को जलाया जाता है तो उत्पन्न आग की लौ होती है, बताइए कैसी होती है, पीली की नीली की चमकीला उजला की लाल। तो 25 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चमकीला उजला। अब आइए 26 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित में कौन सा बुझा हुआ चुनना है, यानी जो जल नहीं रहा है वो बताइए। इसमें दिए गए ऑप्शन है कैल्शियम ऑक्साइड है कि कैल्शियम कार्बोनेट है कि सी ए ओ एस टू और कि सी ए है, मतलब क्या है। तो 26 का सही उत्तर हो जाएगा option B C A O S two. अब यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न देखिएगा, एक जांच परख नली में लिए गए विलयन में एक लोहे की किल को डुबाया गया। ध्यान रखिएगा, एक जांच परख नली में लिए गए विलयन में एक लोहे की किल को डुबाया गया। आधे घंटे के बाद यह देखा गया कि विलयन का रंग परिवर्तित हो चुका है। उस जांच परख नली में विलयन क्या था, तो बताइएगा आप। तो 27 का सही उत्तर निकल करके आएगा C U S O four copper sulphate. अब आइए बात करते हैं, निम्नलिखित में ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कौन सी है जिसमें ऊष्मा का अवक्षेप बन रहा हो। तो मैं बताऊं कि 28 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर के क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड। मतलब कि ये ऊष्मा का, चूंकि श्वसन एक प्रकार की क्या है, मान लीजिए हमारे शरीर में भोजन है, भोजन में ऑक्सीजन का संयोग होता है, फिर वो मिलने के बाद कार मान भोजन जो है ना, मान लीजिए कि जब पूरी तरीके से डाइजेशन होना शुरू होता है तो एक कार्बन का मतलब कहीं ना कहीं से वहाँ से एक वेस्ट के रूप में बाहर निकलता है, मतलब कार्बन, मतलब जो चीज़ें भोजन का पाचन के दौरान या किसी भी चीज़ को जलाते हैं तो कार्बन की उत्पत्ति होती है और ऑक्सीजन जाकर के मिलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, और वो थोड़ी सी मतलब नमी के साथ हमारे श्वसन की प्रक्रिया के दौरान जब बाहर निकलता है ना, आप उसको कभी फील करके कोशिश कीजिएगा, वो थोड़ा सा टेम्परेचर में ही बाहर निकलता है, ठीक है ना। तो इसलिए हम उस प्रकार की अभिक्रिया को हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। तो ये सी प्लस ओ टू यहाँ पर दिख रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। और श्वसन भी पूछ दे कि श्वसन क्या है, तो एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो यहाँ हो गया आपका सही उत्तर ऑप्शन बी। अब यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है, तो यहाँ पर अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, उनतीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा बूझा हुआ चुनना है। मतलब फिर दोबारा क्वेश्चन रिपीट कर दिया तो option B is the right answer. लेकिन अगर इसको, अगर यहाँ पर प्रश्न रहता कि बिना बुझा हुआ, यानी ये बुझा हुआ है ना, बिना बुझा हुआ तो सी ए ओ हो जाता है, सी ए ओ हो जाता है। लेकिन यहाँ पर फिर से क्वेश्चन वहीं पूछ दिया है तो हम ऑप्शन बी के साथ जाएंगे। अब आइए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा अकारक गुण प्रदर्शित करता है, तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है इकतीस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ सूर्य प्रकाश के प्रभाव से अपघटित हो जाता है, तो इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। खूब ज़बरदस्त तरीके से आप लोग ऑब्जेक्टिव को दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि objective is the power to increase your number, ध्यान में रखिएगा। बत्तीस नंबर प्रश्न, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो बता दीजिए भोजन का पचना क्या है। मैंने थोड़ी देर पहले इसी के बारे में डिस्कस कर रहा था, वो एक प्रकार की ऑक्सीकरण है, ठीक है ना, उसको उपचयन भी कहते हैं। ध्यान से रखिएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। भोजन का पचना ऑक्सीकरण और श्वसन ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है, दो हज़ार चौदह में पूछा गया, एनुअल में पूछा गया प्रश्न है, तो तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिए, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार का उदाहरण है, तो चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ऊष्माक्षेपी, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा सही है, तो बताइए। अब यहाँ जो अगला प्रश्न पूछ रहा है ना, ये बहुत ही ज़बरदस्त और इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा कथन, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा सही है, मतलब दिए गए ऑप्शन में कौन सा सही है। ये इशारे इशारे में आपसे वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र पूछ रहा है, तो आपको याद होना चाहिए कि पैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा option B N A two C O three into दस बाल्टी पानी, मतलब कि टेन एच टू ओ, दस बाल्टी पानी से आपको टेन एच टू ओ याद होना चाहिए। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पर देखिएगा छत्तीस नंबर, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो उत्पाद के रूप में क्या बनता है, तो छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक के साथ अभिक्रिया करेगा तो सोडियम डाई मतलब सोडियम जिंक डाइऑक्साइड बनता है प्लस हाइड्रोजन, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं अगला प्रश्न, सैंतीस नंबर पूछ रहा है कि एक जांच परखनली में लिए गए, फिर वही क्वेश्चन मतलब घुमा फिरा करके पूछ रहा है, तो सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका, सैंतीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा बता दीजिए, option B C U S O four, मतलब क्वेश्चन रिपीट हो गया है, ठीक है ना, इसलिए मैंने उस पर समय नहीं दिया। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, लोहे पर जंग लगने की क्रिया को क्या कहते हैं बता दीजिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो उसको संक्षारण कहते हैं लोहे पर। अच्छा देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं रुक करके समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ऑप्शन के साथ। संक्षारण क्या है, किसी भी ठोस पदार्थ पर अगर जंग लग रहा है तो संक्षारण है, और किसी मतलब, अ, खाद्य पदार्थ में मतलब ठोस, अ, या किसी तेल या वसा युक्त, अ, पदार्थ में अगर, अ, किसी प्रकार की दुर्गंध आने की जो घटना होती है ना, उस प्रकार की, अ, मतलब, अ, प्रक्रिया को, उस प्रकार की क्रिया को हम लोग विकृत गंधिता कहते हैं। गंध से गंधिता माने कोई भी चीज़ अगर बास मारने लगे तो वो उस प्रकार की प्रक्रिया, ठीक है ना। जैसे कि चावल वगैरह ऐसा ही आप रख देते हैं तो क्या होता है, वायु के संपर्क में आकर के वो मतलब महकने लगता है, ठीक है ना, तो वो एक प्रकार की विकृत गंधिता है। लेकिन जब किसी लोहे या लोहे से बनी वस्तुओं को मतलब अगर आप ऐसे ही छोड़ देते हैं खुला, तो हवा और नमी के संपर्क में आकर के उस पर जंग लग जाता है, तो इस प्रकार की घटना को हम लोग संक्षारण कहते हैं। और विस्थापन तो मैंने समझा ही दिया। तो यहाँ पर क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि लोहे पर जंग लगने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो संक्षारण कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए कि चिप्स की थैली में चिप्स को उपचयन से बना, बनाने के लिए कौन सी गैस भरी होती है, तो ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछ दिया, ये नाइट्रोजन भरी जाती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर 40 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। 40 नंबर, नम वायु की उपस्थिति में लोहे की बनी नई वस्तुओं पर कुछ समय पश्चात जंग लग जाता है, जिससे काफ़ी क्षति होती है। इस प्रकार की क्रिया को क्या कहते हैं, क्वेश्चन को बस घुमा दिया है। ऐसा लग रहा है कि जैसे बीपीएससी आपसे एग्जाम ले रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, आपको बिहार बोर्ड ही आपका एग्जाम ले रहा है। तो 40 का सही उत्तर हो जाएगा संक्षारण, ऑप्शन बी, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए 41 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, दूध से दही बनना ये किस प्रकार की परिवर्तन है, तो आपको बताना होगा भौतिक है कि रासायनिक। तो जब भी कोई मतलब अपना परिवर्तन अपने मूल रूप को छोड़ करके एक नया परिवर्तन और उस परिवर्तन के पश्चात फिर अपने मूल रूप में नहीं जाता है ना, तो इस प्रकार की घटना, इस प्रकार की परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। अगर किसी कागज को जला दीजिए और जलने के पश्चात उस जले हुए राख को फिर अगर कागज बनाने की कोशिश करेंगे तो वो कागज नहीं बन पाएगा, तो हम क्या कहेंगे, वो रासायनिक परिवर्तन है। लेकिन जब किसी कागज को टुकड़े टुकड़े हिस्सों में बांट देते हैं ना, तो ये एक प्रकार की क्या है, भौतिक परिवर्तन। तो आप देख लीजिए दूध से दही बनना क्या है, ये एक रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, जब मैग्नीशियम की फीता को जलाया जाता है, मतलब वही क्वेश्चन फिर रिपीट कर दिया, तो लौ किस प्रकार की होती है, तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा, 42 का ऑप्शन सी, चमकीला उजला। अब यहाँ पर पूरा का पूरा, आपका लेसन 1 समाप्त हो गया। अब बात करते हैं लेसन 2 की। अब यहाँ देखेंगे लेसन 2 का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है। विरंजक चूर्ण कहिए या ब्लीचिंग पाउडर कहिए, बतिया is same same but different is तनी मनी, मतलब आप समझ रहे हैं ना, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र पूछ रहा है। तो पहला का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, मतलब गोल मुंह वाला देखिएगा ना, गोल मुंह ये मुंह में ना लगाया जाता है, तो इसलिए C O C L two हो जाएगा, option C is the right answer. यहाँ पर देखिए पोटास एलम फिटकिरी का सही रासायनिक सूत्र क्या होगा, तो आपको सही से याद करना पड़ेगा, गलत तरीके से याद कीजिएगा ना नहीं बता पाइएगा, इसलिए दो का सही उत्तर हो जाएगा option C, K two S O four into A L two S O four का होल थ्री इंटू चौबीस मैंने ट्वेंटी फोर एच टू ओ, ठीक है ना। तो option C is the right answer. अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न, बेकिंग पाउडर का अणुसूत्र क्या है, ठीक है ना। अब यही सब ना है, धनिया तेजपात का अणुसूत्र पूछेगा, आपको याद करके जाना पड़ेगा, नहीं याद कीजिएगा तो फिर आपको नंबर नहीं मिल पाएगा। तो ये सब याद कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस वीडियो को मजाक समझ करके छोड़ दीजिएगा, स्किप करके छोड़ दीजिएगा, बस जाइए आप जा करके क्या कीजिएगा, बस ऐसे ही आपको मतलब दूसरे का एक्टिविटी दिखाई देगा कि अगला बना रहा है, आप चुपचाप बैठे रहेंगे। तो इसलिए आप सभी प्रश्न को बहुत ही ध्यान से देखने की कोशिश कीजिए। 3 नंबर प्रश्न क्या पूछ रहा है, बेकिंग पाउडर का अणुसूत्र क्या है, तो 3 का सही उत्तर हो जाएगा option C, N A H C O three, यानी सोडियम बाइकार्बोनेट। अब बात करते हैं ग्लूकोज का, तो ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या है, जो मैंने अपने कंटेंट वाले वीडियो में बहुत ही आसान, मैंने आसानी से आपको ये सब कुछ मैं बता दिया हूँ, मतलब अच्छे ढंग से। उस कंटेंट वाली वीडियो को नहीं देखे होंगे तो हो सकता है कि मजाक मजाक में आप छोड़ दिए होंगे, तो खैर उसकी कोई बात नहीं है, बट यहाँ पर आप क्लियर कर लीजिए। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो चार का सही उत्तर हो जाएगा सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है ना। तो चीनी का रासायनिक सूत्र हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। अब संगमरमर, संगमरमर मतलब आपके साथ जीना और आप ही के साथ मरना, तो संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा बताइए जरा। तो छः का सही उत्तर हो जाएगा C A C O three calcium carbonate. अब यहाँ पर आइए देखिए खड़िया का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो सात का सही उत्तर हो जाएगा option C, C A C O three, ठीक है ना। देखिए खड़िया पूछे चाहे संगमरमर पूछे, बतिया एक ही है। यहाँ पर देखिए नीला थोथा बोले तो तूतिया का रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है ना। तो आठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना, C O S O four into five H two O. अब यहाँ पर पूछ रहा है कि सोडियम कार्बोनेट का अणुसूत्र क्या होगा, सोडियम कार्बोनेट, तो आप तो एकदम डायरेक्ट नाम ही लिख दिया है, सोडियम कार्बोनेट नाम ही लिख दिया है। तो सोडियम का एन ए, एन ए होता है और कार्बोनेट का सी ओ थ्री होता है, तो देख लीजिए कहाँ पर है सोडियम कार्बोनेट, तो यहाँ पर एक के नंबर में है, ठीक है ना, यहाँ पर एक के नंबर में है। अब यहाँ पर देखिए सल्फ्यूरिक अम्ल का अणुसूत्र होता है, क्या होता है बताइए, तो दस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना, H two S O four, ठीक है ना, ये भी बहुत ही प्रबल अम्ल होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए निम्नांकित में कौन लवण है, कौन लवण है। अच्छा ये जो है ना, यहाँ से थोड़ा सा मेरे को एक चीज़ याद आई तो मैं आपको समझा देना चाहूँ। बहुत ही प्रबल यानी बहुत ही प्रबल अम्ल एच सी एल होता है, लेकिन उतना ही प्रबल अम्ल H two S O four होता है, लेकिन इन दोनों में अंतर क्या है, एच सी एल जो है ना ये पेट के अंदर और ये प्राकृतिक का बनाया हुआ है जो बहुत ही प्रबल होता है, और इतना ही पोटेंसी के साथ H two S O four ये मानव निर्मित प्रबल अम्ल है, ये बात ध्यान में रखिएगा। अच्छा अब यहाँ पर देखिए N A O H, N A O H ये प्रकृति का बनाया हुआ बहुत ही प्रबल क्षार है, लेकिन मानव निर्मित M G O H two होता है, M G O H two होता है, ठीक है, जो प्रबल क्षार मानव द्वारा निर्मित किया गया होता है। तो यहाँ पर याद आया तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना। आपसे हो सकता है पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन प्रबल अम्ल है और कौन प्रबल क्षार है या मानव निर्मित वगैरह, या फिर प्रकृति से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, ठीक है ना। तो हो गया। अब यहाँ पर अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है जरा बताइए। ग्यारह नंबर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा लवण है। तो भाई लवण का तो सूत्र नमक का तो याद होना चाहिए ना, ठीक है ना, जिसमें नमक की मात्रा हो। तो यहाँ पर ग्यारह का सही उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर देख लीजिए के टू एस ओ फोर, ठीक है ना, पोटेशियम सल्फेट। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है अम्ल, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर देखिए जीरो से लेकर के चौदह के बीच में होता है, यानी सात पर तो आने के बाद उदासीन होता है, सात से कम रहेगा तो अम्ल और सात से अधिक रहेगा तो क्या हो जाएगा, क्षार हो जाएगा। तो सात से कम देख लीजिए कहाँ लिखा हुआ है, अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है, तो option B is the right answer. अब यहाँ पर आइए तेरह नंबर प्रश्न के साथ, उदासीन जल का पीएच मान, उदासीन जल मतलब ना अम्ल है ना क्षार है, मतलब उदासीन हो गया बेचारा। तो तेरह का सही उत्तर हो जाएगा आपका सात। मैंने बोला था ना कि जीरो से लेकर के चौदह के बीच में होता है, तो सात वाला क्या होता है, उदासीन होता है। अब आइए चौदह नंबर प्रश्न, कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, नीला को क्या कर देता है, लाल कर देता है, इसका पीएच मान संभवतः क्या होगा, तो जाहिर सी बात है कि जब नीला को लाल कर देता है, ठीक है ना, तो लाल से आग याद रखिएगा और आग से अम्ल याद रखिएगा, ठीक है ना, और जो लाल को नीला कर दे वो समझ जाइएगा कि क्षार है। तो यहाँ पर कोई नीले, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है मतलब कि वो अम्ल है, ठीक है ना। तो चौदह का सही उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। क्यों, वो सात से कम वाला क्या होता है, अम्ल होता है।
तो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है ना, सही उत्तर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पंद्रह नंबर प्रश्न, निम्नांकित में कौन सा भस्म नहीं है, यानी भस्म नहीं है यानी कि क्षार नहीं है यानी अम्ल है, तो आपको अम्ल बताना होगा, ठीक है ना। तो पंद्रह का सही उत्तर देखिए नहीं है और है में दोनों में बढ़िया से समझ करके ही आपको आंसर चुनना होता है, और आप एग्जाम में मजाक के साथ और बहुत ही कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की कोशिश मत कीजिएगा, बस ध्यान से प्रश्न को पढ़ के ही उत्तर दीजिएगा, ठीक है ना। तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि ये एन ए सी एल, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है, यहाँ पर अब आप देख लीजिए। अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पर थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूँ, हालांकि मैं तो समझाऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, बट मैं समझाने को मेरे को मन कर रहा है। यहाँ पर देखिए, जब भी कभी धातु के साथ, सुनिएगा, ठीक है ना, किसी भी धातु के साथ अधातु का, अधातु का संयोग होता है, मतलब धातु अधातु मिलकर के जिस कंपाउंड का निर्माण करता है ना, तो वो क्षार होता है, ठीक है ना, क्षार होता है। और जब अधातु अधातु मिलकर के, फिर से देखिए यहाँ पर धातु अधातु मिल गया तो क्या बन गया, क्षार बन गया, क्षारीय प्रकृति का प्रोडक्ट बनता है। लेकिन जब अधातु, ठीक है ना, जब अधातु और अधातु मिल जाएगा, जब अधातु अधातु मिल जाएगा ना, तो ये एकदम अम्ल बनाएगा, ठीक है ना, ये ट्रिक को याद रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए, इसमें धातु दिखाई दे रहा है कि नहीं, पोटेशियम, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ए वाला ऑप्शन में पोटेशियम के दिखाई दे रहा है, इसमें बी में जिंक दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, यहाँ पर अल्मोनियम, तो यहाँ पर तो आपको दिख गया, लेकिन यहाँ पर एन ए सी एल ही एक ऐसा है जहाँ पर धातु तो दिखाई दे रहा है लेकिन क्लोरीन है, तो यहाँ पर एन ए सी एल से आपको याद आनी चाहिए लवण, नमकीन, जो प्रबल अम्ल और क्षार के बीच अभिक्रिया के फलस्वरूप ये प्रोडक्ट प्राप्त होता है। तो जो प्रोडक्ट प्रबल अम्ल और क्ष-, प्रबल क्षार के अभिक्रिया के फलस्वरूप जो प्राप्त होता है ना, वो ना अम्ल होता है ना क्षार होता है, ठीक है ना, मतलब उदासीन होता है। तो इसमें कि उदासीन वाला ही ऑप्शन हो जाएगा, इसलिए मैंने एन ए सी एल चुना, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए, अब अगला प्रश्न, अब अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये है, सोलह नंबर, निम्नांकित में कौन लवण है। अभी थोड़ा देर पहले उसी पर चर्चा हो रही थी, तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा option B, N A C L लवण है, नमक है। अब आइए सत्रह नंबर प्रश्न, निम्नांकित में कौन प्रबल भस्म है। मैंने अभी थोड़ा देर पहले इसी के बारे में चर्चा कर रहा था कि प्रबल भस्म क्या है और प्रबल अम्ल क्या है। तो प्रबल अम्ल हो गया एच सी एल और प्रबल भस्म हो गया एन ए ओ एच। तो इसमें आप बता दीजिए कि सही उत्तर क्या हो जाएगा सत्रह का, लिखिए आप कमेंट में, जब तक लिखिएगा नहीं नहीं याद होगा। तो option B is the right answer. अब अठारह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर, अठारह नंबर देखिएगा, निम्न में कौन अम्ल नहीं है, यानी कि अम्ल नहीं है भस्म है बताना है, ठीक है ना। तो बता दीजिए भस्म कौन है। अगर आप हमारे बताए हुए हर बातों को ध्यान से सुनेंगे ना तो अठारह का सही उत्तर लगा देंगे के ओ एच, ठीक है ना। अब यहाँ पर आइए, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए उन्नीस नंबर, निम्नांकित यौगिकों में कौन अम्ल है। अब यहाँ पर डायरेक्ट अम्ल को चुनना है, तो अम्ल बता दीजिए। तो जो सिर्फ अधातु से बना होता है उसको अम्ल कहते हैं, और जिसमें धातु और अधातु दोनों की मात्रा होती है उसे क्षार कहते हैं। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर कॉपर धातु है, यहाँ पर धातु है, यहाँ पर धातु है, और यहाँ पर देखो H two S O four. ध्यान से ही देखिए, एच टू गैस है, सल्फर गैस है, ऑक्सीजन गैस है, यानी कि ये सब गैसियस फॉर्म में, अर्थात सभी अधातु हैं और ये सभी अधातु से मिलकर बनने वाले क्या होंगे, अम्ल होंगे। तो 19 का हम सही उत्तर ऑप्शन बी ही लगाएंगे। अब देखिए अगला प्रश्न 20, दूध से दही बनने में निम्नांकित में कौन सी क्रिया होती है बताइए। क्या अपघटन होती है, क्या प्रकाश संश्लेषण होती है, क्या किण्वन होती है, फर्मेंटेशन की उत्सर्जन होती है, तो बताइए क्या होता है। तो यहाँ पर 20 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, फर्मेंटेशन होती है। अब 21 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का रंग परिवर्तित होकर कैसा हो जाता है, तो 21 का उत्तर हो जाएगा पीला हो जाता है, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न देखिएगा 22 नंबर, लिटमस विलयन बैंगनी रंजक होता है जो निम्न में से किसे निकाला जाता है, तो 22 का सही उत्तर हो जाएगा लाइकेन के पौधों से निकाला जाता है। अब यहाँ पर देखिए किसी कोलाइडी विलयन, यहाँ पर देखिए किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को क्या कहा जाता है, ठीक है ना। किसी भी निलंबित, सुनिएगा, निलंबित कणों से जो प्रकाश का प्रकीर्णन होता है ना, प्रकाश का छितराना जब होता है ना, ये मतलब समझिए तो एक तरीके का फिजिक्स टाइप का क्वेश्चन पूछ दिया है, ठीक है ना। तो 23 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, टिंडल प्रभाव कहला-, कहलाता है। और टिंडल नामक एक वैज्ञानिक है जिसके नाम से ही प्रकाश का प्रकीर्णन को मतलब, अ, कहीं ना कहीं से उसको मतलब टिंडल प्रभाव, प्रकाश के प्रकीर्णन उस प्रकार की, अ, जब किसी भी कण से, अ, प्रकाश की किरणें टकरा करके अलग-अलग भागों में विभक्त जब हो जाती है ना, तो उसको प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। माने उसकी अलग-अलग दिशा दिखाई देने लगती है किसी कण से टकरा करके, तो प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। और इसी प्रकीर्णन को एक वैज्ञानिक ने, अ, मतलब, अ, रिसर्च किया था जिसका नाम था टिंडल, इसी को हम लोग टिंडल प्रभाव कहते हैं, ठीक है। तो 23 नंबर प्रश्न हो गया ऑप्शन सी। अब आइए अगला प्रश्न 24 नंबर, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है बताइए। तो 24 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 7, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, निम्नांकित विलयनों में कौन सबसे अधिक अम्लीय होगा बताइए। अब यहाँ पर ऑप्शन दिया है और आपको बताना है कि कौन सबसे प्रबल अम्ल होगा, माने सबसे अधिक अम्ल होगा, ठीक है ना। तो 25 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि एक अगर 0 दिया रहता तो 0 को ही हम चुनते, 2 दिया रहता और 1 नहीं दिया रहता, 5 दिया रहता तो 2 को चुनते, मतलब जितना कम है उसी को चुनना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए 26 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, दिया गया है, यहाँ पर क्या दिया गया है, लेड, और उसके बाद से ब्रैकेट में ऑक्सी हाइड्रोजन दिया गया है और नाइट्रेट दिया गया है। किस प्रकार का लवण है जरा बता दीजिए। तो 26 का सही उत्तर हो जाएगा क्षारकीय लवण, ठीक है ना। अब 27 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि हमारा शरीर का पीएच मान किस परिसर में सही तरीके से कार्य करता है, तो आपको बताना पड़ेगा, नहीं बताइएगा तो फिर तो फिर यहाँ पर खतरा है। तो 27 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए 28 नंबर, अम्ल वर्षा कहलाने के लिए आवश्यक है कि वर्षा के जल का पीएच मान कितना होना चाहिए। अम्ल वर्षा तब हम कहेंगे ना जब उसका पीएच मान 7 से कम हो। तो बताइए 28 का सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो 28 का हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना, यानी कि 5 और 6 से कम हो जाए, ठीक है ना, यानी 7 से भी कम दिया है और 5 और 6 से भी, तो हम जितना ही कम में जाएंगे तभी ना हम कहेंगे कि अम्ल वर्षा हो रही है। 7 से कम होना मतलब कि 5 6 होना, अब 5 6 भी ऑप्शन दिया हुआ है कि 5 से 6 से भी कम हो जाए तो अच्छी बात है यार, जितना ही कम होगा उतना ही हम कहेंगे कि ये अम्लीय होते जा रहा है।
तो ऑप्शन बी के साथ आंसर होगा। अब यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न उनतीस नंबर आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में कौन हाइड्रोनियम आयन है? तो यहाँ पर हाइड्रोनियम आयन हो जाएगा एच थ्री ओ प्लस, ठीक है ना। अब तीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि हमारा शरीर पीएच, पीएच के कितने परास के बीच कार्य करता है, तो आपको बताना होगा। तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 2.1 से 3.8 के बीच। यहाँ पर अगला बात करते हैं कि निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? क्षारक, समझिएगा ध्यान से। अब दिया गया ऑप्शन है क्षारक को चुनना है, ठीक है ना। तो इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्यों हम ऑप्शन डी लगा दिए? सात से कम वाले, सात से कम वाले क्या हो जाएंगे? अम्ल हो जाएंगे, और सात से अधिक वाले क्या हो जाएंगे? क्षारक हो जाएंगे। तो सात से अधिक इसमें कौन दिखाई दे रहा है? ऑप्शन डी दिखाई दे रहा है, इसलिए option D is the right answer. बत्तीस का कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, तो जाहिर सी बात है नीला को अगर लाल करेगा तो अम्ल है, और लाल को नीला करेगा तो वो क्षार है। तो बताइए उसका पीएच मान कैसा होगा? तो बत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसमें दस है, यानी सात से अधिक वाला क्षारक है, ठीक है ना। अब यहाँ से देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में किस लवण में रवा जल नहीं होता है, ठीक है ना। तो तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी बेकिंग सोडा। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, निम्नांकित में कौन अम्लीय ऑक्साइड है? तो चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न दिया है कि सोडियम सल्फेट का जलीय विलयन जो होता है वो सोडियम सल्फेट, सोडियम और सल्फेट का जलीय विलयन तो कैसा होता है? उदासीन होगा कि क्षारीय होगा कि अम्लीय होगा कि बफर होगा? तो बताइए पैंतीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन ए उदासीन। अब अगला प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर छत्तीस नंबर, आरहेनियस अम्ल जलीय विलयन में क्या देता है? मतलब ओ एच आयन देता है कि एच प्लस आयन देता है कि लवण बनाता है कि इनमें से कोई नहीं? तो छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा option B H plus ion देता है। अब यहाँ पर बात करते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जलीय विलयन में एसिटिक अम्ल का आयन होता है, आयतन होता है। जलीय विलयन में एसिटिक अम्ल का आयतन क्या होता है? नहीं होता है कि आंशिक रूप में होता है कि पूर्णतः होता है कि अनुत्क्रमणीय होता है? तो बताइए सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आंशिक रूप में होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है एन ए ओ एच का दस एम एल, ठीक है ना, एच सी एल का आठ एम एल विलयन में पूर्णतः उदासीन हो जाता है, तो एन ए ओ एच के उसी विलयन में बीस एम एल, एच सी एल के उसी विलयन में कितनी मात्रा में पूर्णतः उदासीन होगा? तो आपको अड़तीस नंबर का सही उत्तर चुन लेना होगा ऑप्शन डी, ठीक है ना, सोलह एम एल, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न उनतालीस नंबर, अपच का उप-, उपचार करने के लिए माना इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो गई है, तो निम्नलिखित में से किस औषधि का उपयोग करेंगे बताइए? क्या आप एंटीबायोटिक करेंगे, क्या एनाल्जेसिक करेंगे, या एंटासिड लेंगे, या एंटीसेप्टिक? तो जाहिर सी बात है कि अगर आपको पेट में गैस बन गई है, इंडाइजेशन का प्रॉब्लम हो गया, अपच का मतलब उपचार करना चाहते हैं, तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत तो नहीं अगर आप जानते होंगे तो। तो उनतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एंटासिड लेना होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए चालीस नंबर प्रश्न, निम्नांकित में किन में अम्ल के गुण नहीं होते हैं? किसमें अम्ल के गुण नहीं होते हैं? जो लाल लिटमस पत्र को नीला कर दे, या जिनका स्वाद खट्टा हो, या जो धातु से अभिक्रिया करते हैं, या जो क्षार से अभिक्रिया करते हैं। तो चालीस का सही उत्तर हो जाएगा जो लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं उसमें अम्ल के गुण नहीं होते हैं, ठीक है ना। जो लाल को नीला कर देता है ना, जो लाल से, जो लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है वो क्षार होता है, ठीक है ना। तो अम्ल के गुण ये नहीं होते हैं, तो इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, option A is the right answer. अब यहाँ पर इकतालीस नंबर प्रश्न देखिए, जल में घुलनशील भस्म को क्या कहते हैं? तो इकतालीस का सही उत्तर हो जाएगा एक मिनट, यहाँ पर मैंने क्या लगाया, हाँ ये तो ठीक लगा दिया, यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर इकतालीस नंबर प्रश्न, जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? तो इकतालीस का सही उत्तर हो जाएगा क्षार कहलाते हैं। अब उसके बाद से बयालीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके क्या बनाता है, बताइए क्या बनाता है? तो बयालीस का सही उत्तर हो जाएगा कार्बोनिक अम्ल बनाता है। अगला प्रश्न है कि एक छात्र जांच परख नली में लिए गए सोडियम कार्बोनेट के तनु विलयन में सार्वभौम सूचक के बूंद बूंद कुछ बूंद मिलाता है तो निम्नलिखित में कौन सा रंग दिखेगा? तो तैंतालीस का सही उत्तर होगा प्रैक्टिकल के बाद हरा दिखेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न चौवालीस, निम्नलिखित में से किस विलयन का उपयोग दीवारों के सफेदी करने के लिए किया जाता है? तो चौवालीस का सही उत्तर हो जाएगा option B C A O H two, ठीक है ना, बुझा हुआ चुन्ना। अब यहाँ पर देखिए कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो इसका पीएच मान क्या होगा, मतलब यही क्वेश्चन वो घुमा फिरा के खूब पूछ रहा है, तो बस आपको प्रैक्टिस कर लेना है। पैंतालीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना। जो नीले लिटमस पत्र को, सुनिएगा, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं यानी अम्ल होगा, तो जाहिर सी बात है कि सात से कम होगा, तो option A is the right answer. अब यहाँ पर देखिए छियालीस नंबर प्रश्न, लवण N A two C O three का जलीय पीएच मान क्या है? तो छियालीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सात से अधिक, ठीक है ना। अब यहाँ पर सैंतालीस नंबर प्रश्न देख लीजिएगा, ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में कौन है? तो सैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी टम, टमाटर। टमाटर में क्या पाया जाता है? ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा आयन लाल लिटमस विलयन को नीला कर देता है? तो जो भाई लाल को नीला कर देगा वो क्या होगा बताइए आप ही। तो अड़तालीस का सही होगा, ठीक है ना, ओ एच ऋण आयन, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है उनचास नंबर, क्षारीय विलयन में फिनोप्थिलीन सूचक का रंग होता है, क्षारीय में फिनोप्थिलीन को ध्यान में रखिएगा। तो उनचास का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, गुलाबी हो जाता है, ठीक है ना। फिनोप्थिलीन एक मानव निर्मित सूचक है, मेथिल ऑरेंज हो चाहे फिनोप्थिलीन हो, ये सब मानव निर्मित, और लिटमस जो होता है ना वो प्राकृतिक सूचक होता है, ठीक है ना। प्रबल अम्ल विलयन में मेथिल ऑरेंज का रंग होता है प्रबल अम्ल में, तो पचास का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर, यहाँ पर देख लीजिए इक्यावन नंबर, एक छात्र जांच परख नली के लिए लिए गए सोडियम हाई सोडियम बाइकार्बोनेट के तनु विलयन में सार्वभौम सूचक की कुछ बूंद मिलाता है तो सूचक का रंग दिखेगा। लग रहा है आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो इक्यावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हरा, हाँ रिपीट हो गया है। अगला प्रश्न देखिएगा बावन नंबर, निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग दीवारों के सफेदी, ये भी क्वेश्चन रिपीट हो गया है बाबू, sorry for it, C O S two हो जाएगा, बावन का बी हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देख लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन लग रहा है कि रिपीट हो गया, मतलब तिरपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, और ऑक्सेलिक अम्ल टमाटर में पाया जाता है, मतलब क्वेश्चन रिपीट हो गया है। तो चलिए बिना देर के हम लोग लेसन थ्री को देख लेते हैं, इसमें से कितना ऑब्जेक्टिव बन जाता है, मतलब पूरा का पूरा संपूर्ण मतलब हम ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं, मतलब ये छोड़ करके दूसरा कोई नहीं देखने को मिलेगा, बस आप ये वीडियो देख लेते हैं, फिर आपको दूसरा कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए अब लेसन थ्री की ओर।
तो यहाँ पर लेसन थ्री का सारा ऑब्जेक्टिव आपके स्क्रीन पर फिर ला दिए हैं और यहाँ से देखिए आप लेसन थ्री का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, निम्नांकित में कौन उपधातु है। ठीक है, तो उपधातु किसे कहते हैं? जो धातु और अधातु दोनों की तरह व्यवहार करते हैं उसे उपधातु कहते हैं। और जिसके मतलब क्या बोलते हैं, मतलब जिसके बाहरी कोश में चार इलेक्ट्रॉन बचे, लगभग लगभग इससे भी पहचान किए जाते हैं। तो आप बताइए दिए गए ऑप्शन में कौन सा सही होगा, उपधातु होगा। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा एस बी। अब थोड़ा सा मतलब क्या बताएं कि अब आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या है, निम्नांक निम्नलिखित में कौन अधातु है। तो यहाँ पर बताइए कि एफी है कि कार्बन है कि अल्युमिनियम है कि गोल्ड है। तो बताइए कि अधातु कौन है। तो दो का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, अधातु कार्बन है। ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा अगला प्रश्न, कार्बन क्या है, धातु है कि अधातु है। तो बस क्वेश्चन वही है, बस थोड़ा सा घुमा दिया। तो तीन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, अधातु है। ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न, सिलिका क्या है। तो चार का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, निस्तापन। ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देखिएगा, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है बाईस कैरेट से कि चौबीस कैरेट से, बताइएगा। हम दो को गलत काट दे रहे हैं, बस इसी दो में से आपको चुनना है। तो पाँच का सही उत्तर जाएगा चौबीस कैरेट। ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा लोहा के परमाणु संख्या, मतलब एफ ई का परमाणु संख्या बता दीजिए। तो परमाणु संख्या याद करना पड़ेगा ना जी, अगर नहीं याद कीजिएगा तो कैसे होगा, याद करना पड़ेगा। कम से कम बीस तत्वों का नाम परमाणु संख्या के साथ याद हो जाना चाहिए, तब आप टेंथ के अच्छे स्टूडेंट कहलाएंगे। अदरवाइज मतलब आगे की अगर याद है तब तो और बेस्ट स्टूडेंट, अदरवाइज नहीं याद है तो आप ऐसा नहीं कि आप बेकार स्टूडेंट कहलाएंगे। कम से कम बीस तत्वों का नाम परमाणु संख्या के साथ याद हो जाना चाहिए। ठीक है ना। तो छः का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, छब्बीस होता है। अब आइए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, सात धातुओं की प्रकृति कैसी होती है बताइएगा। तो सात का सही उत्तर हो जाएगा विद्युत धनात्मक। ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, बताइएगा कौन कौन चीज़ों के मिश्र धातु है। तो आठ का सही उत्तर हो जाएगा लोहा का मिश्र धातु है। ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है। तो नौ का सही उत्तर हो जाएगा ब्रोमीन। ठीक है ना। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है दस नंबर, जरा देखिएगा कि सीसा और टीन के मिश्र को क्या कहते हैं। तो दस का सही उत्तर हो जाएगा सीसा और टीन को सोल्डर कहते हैं। ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिएगा अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ग्यारह नंबर, निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है। तो देखिएगा यहाँ पर एक ट्रिक मैं बताऊंगा, जरा ध्यान से समझिएगा। सोडियम हो चाहे पोटेशियम हो चाहे लिथियम हो, ये तीन ऐसे धातु हो जिसको आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो देख लीजिए अगर इसमें दिया होगा तो, और इसको याद करने का ट्रिक, यानी धातु के अपवाद है, माने कठोरता के अपवाद है, यानी नकली माल है, तो इसको नकली से याद रखिएगा। सोडियम एन ए से सोडियम यानी न, के से पोटेशियम न क, एल आई से लिथियम, लिथियम न, नकली, नकली से तीनों तत्व याद हो जाएंगे, तीनों धातु के नाम याद हो जाएंगे और इनको आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो दिए गए ऑप्शन में ग्यारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए लिथियम।
ठीक है ना, लिथियम हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देख लीजिएगा, बारह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है? बता दीजिए, जिसको ऑक्सीजन से संयोग नहीं होता है और जिस जो ऑक्सीजन के संयोग में जा करके वो खराब नहीं होता है, तो बता दीजिए बारह का सही उत्तर हो जाएगा गोल्ड। अगर बताइए कि सोना, समझ रहे हैं ना, अगर जिससे ज्वेलरी बनाए जाते हैं, अगर वो हवा और नमी के संपर्क में आ करके अगर आना शुरू कर दे और उसे अभिक्रिया करना शुरू कर दे तो उसकी चमक खराब हो जाएगी कि नहीं, तो फिर गोल्ड तो मतलब लोहा से भी सस्ता भाव में बिकने लगेगा, इसलिए गोल्ड महंगा मिलता है, ठीक है ना, क्योंकि वो बहुत ही कम अभिक्रियाशील धातु होता है, वो किसी के साथ मतलब ऑक्सीजन के साथ सहयोग नहीं कर पाता है, इसलिए option B is the right answer. ठीक है, अब तेरह नंबर प्रश्न देख लीजिए, ग्रेफाइट होता है, बताइएगा, तो तेरह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी विद्युत सुचालक। पीतल है, बताइएगा पीतल क्या है भाई, तो चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मिश्र धातु है, ठीक है ना। पंद्रह का लोहा को जिंक से लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, गैल्वेनीकरण कहते हैं। सोलह नंबर प्रश्न, सबसे कठोर पदार्थ क्या है, बताइएगा, सबसे कठोर माने एकदम समझ रहे हैं ना, थूरने के बाद टूटेगा नहीं, तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हीरा, सबसे कठोर, ठीक है ना। यहाँ पर देख लीजिएगा, बॉक्साइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है, तो सत्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एल्युमिनियम। अठारह नंबर प्रश्न देख लीजिए, तांबा और जिंक के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, तो अठारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पीतल, ठीक है ना। यहाँ पर देख लीजिए एक मिश्र धातु है, तो बताइएगा उन्नीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए कॉपर तथा जिंक, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए खाद्य पदार्थ कण स्तर पर टीन का लेप चढ़ाया जाता है, जस्ता लेप नहीं, क्योंकि क्या हो जाता है, बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जस्ता टीन से अधिक अभिक्रियाशील होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिए ज़रा, इक्कीस नंबर, चांदी के चमक को लंबे समय तक खुली हवा में छोड़ देने, चांदी के चम्मच को लंबे समय तक खुली हवा या वायु में छोड़ देने पर उसकी सतह काली हो जाती है, निम्नलिखित में किस यौगिक के बनने के कारण ऐसा होता है, तो इक्कीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना, ए जी टू एस, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं अगला बाईस नंबर, विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को बनाया जाता है, तो बाईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एनोड, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिएगा तेईस नंबर, निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है, तो तेईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पोटेशियम सबसे अभिक्रियाशील धातु। अभिक्रियाशीलता श्रेणी का बहुत ही ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से आपको शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आप तक हमने इसी Gyapan academy के प्लेटफॉर्म में शॉर्ट वाले सेक्शन में जाइएगा, अभिक्रियाशीलता श्रेणी को बहुत ही आराम से और बहुत ही चंद मतलब मिनटों में आपको सिखाने की कोशिश किया हूँ, उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको पूरा का पूरा अभिक्रियाशीलता श्रेणी याद हो जाएगी। चौबीस नंबर प्रश्न देख लीजिएगा, किस रासायनिक यौगिक को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्राप्त होता है, मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है, किसको गर्म करने पर, ठीक है ना। तो चौबीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, जिप्सम को जब गर्म कीजिएगा ना तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है।
अगला प्रश्न पच्चीस नंबर, लोहा और कार्बन की मिश्र धातु है, तो पच्चीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए इस्पात, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिएगा छब्बीस नंबर, लोहा एवं इस्पात को जंग लगने से सुरक्षित बचाने के लिए किस धातु का पतली परत चढ़ाया जाता है, तो छब्बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जिंक का, ठीक है। सत्ताईस नंबर प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में पीतल किसका उदाहरण है, तो सत्ताईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मिश्र धातु, ठीक है ना। अट्ठाईस नंबर प्रश्न देख लीजिए, लोहा निकल और क्रोमियम को मिश्र धातु को क्या कहते हैं, तो अट्ठाईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी स्टेनलेस स्टील। उनतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी धातु संक्षारण ताप और द्रव रूप में पाई जाती है, तो उनतीस का सही उत्तर हो जाएगा मरकरी, ठीक है ना, पारा। तीस नंबर प्रश्न देख लीजिएगा, एक धातु जो हथेली पर पिघलने लगती है, मतलब घुमा फिरा करके क्वेश्चन पूछ रहा है, तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा सीजियम, ठीक है ना। अब आइए यहाँ पर अगला प्रश्न इकतीस नंबर का, इकतीस नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सर्वाधिक तन्य धातु है जिसको मतलब धातु में तनन क्षमता पाई जाती है, तो सबसे ज़्यादा तनन किसमें है, जो दिए गए ऑप्शन है उसके अनुसार आपको चुनना है, तो इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए सोना, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिएगा, पायरोलूसाइड का सूत्र है, तो बत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना, एम एन ओ टू, ठीक है ना। तैंतीस नंबर प्रश्न, एक अधातु जो गैसीय अवस्था में पाई जाती है, तो तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी हाइड्रोजन, यानी एक ऐसे अधातु जो गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं, तो तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर अगला प्रश्न चौंतीस नंबर, एक अधातु जो विद्युत का सुचालक होता है, तो चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा कार्बन या ग्रेफाइट, ठीक है ना। अब पैंतीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, एक अधातु जो अत्यंत कठोर होता है, तो पैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा हीरा, ठीक है। अब छत्तीस नंबर प्रश्न देख लीजिएगा कि वह परमाणु जो अपने संयोजी इलेक्ट्रॉन का त्याग आसानी से कर देता है क्या कहलाता है, तो छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी विद्युत धनात्मक कहलाता है। यहाँ पर देख लीजिएगा सैंतीस नंबर प्रश्न, लोहा पर जिंक की परत चढ़ने की विधि क्या कहलाती है, तो सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा, सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए यशद लेपन या जस्तीकरण, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिएगा अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में कौन विद्युत सुचालक है, तो अड़तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी ग्रेफाइट, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि एक धातु जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले ट्रिक के माध्यम से समझाने की कोशिश किया, उसके हिसाब से आप सही ऑप्शन चुन सकते हैं, ठीक है ना। तो उनतालीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सोडियम, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, एक धातु जो विद्युत और उष्मा की सबसे अच्छी चालक होती है, तो चालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चांदी, ठीक है ना। इकतालीस नंबर प्रश्न क्या पूछ रहा है कि एक धातु जो विद्युत और उष्मा की कुचालक होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी लेड, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न पूछ रहा है बयालीस नंबर कि निम्नलिखित में से किस धातु को किरोसिन में डुबोकर रखा जाता है ताकि वो हवा के संपर्क में लग करके आग ना पकड़ लें, तो बयालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सोडियम, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अभिक्रियाशील धातु होता है, ठीक है ना। तैंतालीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में किस धातु पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है, तो तैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा सोना, ठीक है ना। चौवालीस नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा लवण समुद्री जल में पाया जाता है, तो चौवालीस का सही उत्तर हो जाएगा option D N A C L.
ठीक है ना। अगला प्रश्न देखते हैं पैंतालीस, निम्नलिखित में कौन सी धातु अम्ल राज में अलावे किसी अन्य अम्ल में नहीं घुलता है? तो पैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ए यू, ठीक है ना, गोल्ड। अब यहाँ पर अगला प्रश्न, सबसे अधिक आघातवर्धी और तन्य धातु कौन है? तो छियालीस का सही उत्तर हो जाएगा सोना। अब अगला प्रश्न देख लीजिएगा कि सिनेबार किस धातु का अयस्क है? तो सैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एच जी, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए एक धातु जिसका संक्षारण होता है, अड़तालीस का सही उत्तर हो जाएगा एफ ई, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिएगा सबसे अधिक सक्रिय धातु है, तो उनचास का सही उत्तर क्या हो जाएगा? पोटेशियम, सबसे सक्रिय माने अभिक्रियाशीलता श्रेणी में सबसे एक नंबर स्थान लेकर के आते हैं बेचारे, ठीक है ना। पचास नंबर क्वेश्चन है, धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलता है वो है, तो पचास का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ए यू. यहाँ पर अगला प्रश्न है, निम्नांकित में किस धातु को विस्थापन उसके लवण के विलयन से लोहा द्वारा होता है? तो इक्यावन का सही उत्तर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, इक्यावन का तांबा, ठीक है ना। यहाँ पर देख लीजिए बावन नंबर का सही, यहाँ पर क्वेश्चन देख लीजिए, दो धातुएं जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं, तो बावन का सही उत्तर हो जाएगा ए यू और ए जी, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए सल्फाइड अयस्क का सांद्रण किस विधि से किया जाता है? तो तिरपन का सही उत्तर हो जाएगा फेन प्लावन विधि के द्वारा, ठीक है ना। चौवन नंबर प्रश्न, हेमेटाइट किस धातु का अयस्क है? तो चौवन का सही उत्तर हो जाएगा एफ ई, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? तो पचपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी टंगस्टन धातु का बना होता है। छप्पन नंबर, किस धातु को कमरे के ताप पर द्रवावस्था में पाई जाती है? तो मतलब छप्पन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ब्रोमीन, ठीक है ना। संतावन नंबर प्रश्न, अधिकतर धातुओं के ऑक्साइड होते हैं, संतावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अधिकतर धातुओं के ऑक्साइड, मैंने थोड़ी देर पहले यही बता रहा था कि धातु के जितने भी ऑक्साइड होते हैं ना वो लगभग लगभग क्षारीय ही प्रकृति के होते हैं। अब आइए बात करते हैं अंठावन नंबर, कार्बोनेट अयस्क को किस विधि के ऑक्साइड में बदला जाता है? तो अंठावन का सही उत्तर हो जाएगा निस्तापन विधि द्वारा। अब अगला प्रश्न देख लीजिएगा, लोहा के प्रमुख अयस्क हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा हेमेटाइट, ठीक है ना। साठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन में, कॉपर धातु का निष्कर्षण किस विधि से किया जाता है? तो साठ का सही उत्तर हो जाएगा उसमें अपचयन, ठीक है ना। इकसठ नंबर प्रश्न, लोहा का परमाणु संख्या कितना होता है? तो बाबू ये याद करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो लोहा का परमाणु संख्या तो छब्बीस होता है, तो छब्बीस देख लीजिए किधर है, तो छब्बीस इधर है, एक मिनट रुकिए, हाँ छब्बीस इधर है, तो इकसठ का सी, इकसठ का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए बासठ नंबर प्रश्न, ठीक है ना, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु क्या कहलाती है? तो बासठ का सही उत्तर हो जाएगा पारा, ठीक है ना। तिरसठ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि एल्युमिनियम पर उसके ऑक्साइड की मोटी परत बनाने की प्रक्रिया को क्या कहलाती है? तो तिरसठ का सही उत्तर हो जाएगा एनोडीकरण, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न, लेड और टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो चौंसठ का हो जाएगा सोल्डर। पैंसठ, दो धातु या एक धातु या एक अधातु का समांगी मिश्रण क्या कहलाता है? तो पैंसठ का सही उत्तर हो जाएगा मिश्र धातु, ठीक है ना। छियासठ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि किसी मिश्र धातु में यदि एक धातु पारद एच जी हो तो क्या कहलाता है? तो छियासठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अमलगम कहलाता है। सड़सठ नंबर प्रश्न है कि अगर पारा धातु का मुख्य अयस्क है, सॉरी पारा धातु का मुख्य अयस्क कौन है, तो इसमें दिए गए ऑप्शन में होगा ऑप्शन बी सिनेबार, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को बनाया जाता है, तो अड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा एनोड पर, ठीक है ना। उसके बाद से बात करते हैं निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है, तो मैंने थोड़ी देर पहले यही बता रहा था कि ऑप्शन उनहत्तर का हो जाएगा आपका, दिए गए ऑप्शन के अनुसार सबसे अभिक्रियाशील धातु तो पोटेशियम हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद से बात करते हैं कि किस रासायनिक यौगिक को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जा सकता है, तो जिप्सम को गर्म करने पर, ठीक है ना। तो सत्तर का हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिए आपके स्क्रीन पर है, ठीक है। लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किस धातु की पतली परत चढ़ाई जाती है, तो इकहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन डी जिंक, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न है, बॉक्साइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है, तो बहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एल्युमिनियम, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न, लोहा ऑक्सीजन से संयोग कर क्या बनाता है, तो तिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा लोहा ऑक्सीजन से संयोग कर, लोहा जब ऑक्सीजन से संयोग करेगा तो F E two O three बनाता है ना जी, F E two O three, लोहा ऑक्सीजन से सहयोग करेगा तो F E two O three बनाता है, तो इसमें सो दिया है नहीं, तो मेरे को लगता है कि ऑप्शन सी ही होना चाहिए, ठीक है ना। चूँकि इसमें तो कार्बन आएगा नहीं, इसमें सल्फर आएगा नहीं, एफ ई ओ नहीं तो एफ ई थ्री, अब मतलब एफ ई टू, देखिए एफ ई जो होगा ना वो ऑक्सीजन के साथ सहयोग करेगा तो F E two O three बनाएगा, बट इसमें तो दिया नहीं है, बट या तो हाँ मेरे हिसाब से तो लगता है कि F E two O three option C होगा, मतलब इसमें तो ऑप्शन जो दिया है उसके हिसाब से तो मेरे को लगता है कि कोई नहीं होगा, अगर F E two O three दिया रहता तो हो जाता, लेकिन ऑप्शन सी के ही साथ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए चौहत्तर नंबर प्रश्न, कांसा का मुख्य अवयव है, तो चौहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कॉपर और एस एन, ठीक है ना। पचहत्तर नंबर प्रश्न, इस लेसन का सबसे लास्ट ऑब्जेक्टिव प्रश्न, अम्लों के साथ अभिक्रिया के दौरान धातुओं द्वारा विस्थापित गैस का नाम है, तो बताइए पचहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजन। तो चलिए बिना देर के अब हम लोग चौथे नंबर लेसन का जो जिसका नाम है कार्बन एवं उसके यौगिक, उससे भी बहुत सारा ऑब्जेक्टिव रहता है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो बिना देर के हम लोग कार्बन एवं उसके यौगिक नाम के चैप्टर को चलिए ऑब्जेक्टिव देखते हैं। तो यहाँ पर चौथे नंबर लेसन का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और आप फटाफट बताते जाइए और प्रैक्टिस करते जाइए। पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लीजिएगा, पहला प्रश्न है कि एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम होता है एथेनोइक अम्ल, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम क्या है, ठीक है ना। तो दो का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एथेनॉल हो जाएगा। अब यहाँ पर कोई बच्चा मतलब टिक कर दिया है, बट डोंट वेरी, मतलब आपको प्रैक्टिस करना है। तीन नंबर एसिल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम क्या है, तो तीन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एथेनॉल। उसके बाद से अगला प्रश्न दिया हुआ है कि क्लोरोमेथेन का सूत्र होता है, क्लोरोमेथेन का, ठीक है, तो इसका हो जाएगा चार का सही टिक लगाया है कि नहीं बाबू, तो बिल्कुल सही लगाया है, C H three C L, ठीक है ना। प्रोपेन का आणविक सूत्र होता है, तो पाँच का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दस संयोजक आबंध, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए, छः नंबर का बेंजीन का अणुसूत्र होता है तो छः का सही उत्तर हो जाएगा, सही टिक हुआ है सी सिक्स एच सिक्स। अब आइए अगला प्रश्न है सात नंबर, तो सात का हो जाएगा, यहाँ पर देखिए निम्न में से किस हाइड्रोकार्बन में तीन आबंध होते हैं, तो सात का सही उत्तर हो जाएगा option C, C three H four, ठीक है ना। कार्बोनिल ग्रुप प्रतिकारक कौन है, तो आठ का सही उत्तर हो जाएगा option A bond C H O. नौ का देख लीजिएगा एथेनॉल का क्रियाशील मूलक है, तो नौ का सही उत्तर हो जाएगा option A bond O H. उसके बाद से अगला प्रश्न इथाइल एल्कोहल का अणुसूत्र होता है, तो दस का हो जाएगा बी, ठीक है। ग्यारह नंबर देख लीजिएगा एक्वारेजिया रॉयल जल किस अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक सांद्र नाइट्रिक अम्ल का ताज़ा मिश्रण है, तो भाई ये तो टीक लगा दिया है बंदा, ठीक है ना, तो ऑप्शन सी तीन अनुपात एक। उसके बाद से यहाँ पर बिना टिक किया हुआ प्रश्न है, अब आप देखिए और अपने से आंसर देने की कोशिश कीजिए। बारह नंबर प्रश्न है कि इथेन में कितने सहसंयोजक आबंध है, तो बारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सात, ठीक है ना। मीथेन में कितने सहसंयोजी आबंध है, तो तेरह का हो जाएगा बी, ठीक है ना। मीथेन का मतलब एल्केन ग्रुप का है, मतलब देख लीजिए इस तरीके से बना करके, तो जाहिर सी बात है कि चार आबंध बन रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए चौदह नंबर, नाइट्रोजन अणु में कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं, तो नाइट्रोजन में कितने होते हैं आप देख लीजिए, नाइट्रोजन का परमाणु संख्या कितना होता है, सात होता है, तो सात होता है, तो इसके बाहरी कोष में मान लीजिए पहली कोष में तो दो रहेगा, ठीक है ना, और बाहरी दो पाँच, बाहरी कोष में पाँच इलेक्ट्रॉन बच रहे हैं, तो इसको तीन इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है ना, तो मुझे लगता है कि जब नाइट्रोजन को तीन इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है तो दूसरे नाइट्रोजन के पास जाएगा, ठीक है ना, तो त्रिआबंध बनाएगा, तो इसलिए चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना, त्रिआबंध बनाएगा, ठीक है ना। तो कितना सहसंयोजक बंधन बनाएगा, तो तीन। अब पंद्रह नंबर प्रश्न देख लीजिए, C N H two N plus two किसका सामान्य सूत्र है, बहुत ही ज़बरदस्त और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है। देखिए C N H two N plus two ये एल्केन का है और C N H two N alkene का है और C N H two N minus two alkyne का है। तो बस आपको ध्यान में रखना है, सुनिएगा ध्यान से, अगर प्लस टू दिया रहेगा तो एल्केन का है, एल्काइन में माइनस टू दिया रहेगा और कुछ भी नहीं दिया रहेगा, सिर्फ C N H two N रहेगा तो वो एल्कीन का रहेगा। तो पंद्रह का सही उत्तर बता दीजिए, तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा आपका पंद्रह का सी एल्केन का है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए इथाइल एल्कोहल किस प्रकार के श्वसन में बनता है, तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अवायवीय है, एनारोबिक में, ठीक है ना। सरलतम हाइड्रोकार्बन है तो बता दीजिए मीथेन है, ठीक है ना। उसके बाद से बात है अगला प्रश्न का, तो इथिलीन में कार्बन कार्बन के बीच दो आबंध मौजूद हैं जिनमें, अब बताइए इसमें दिए गए ऑप्शन, तो अठारह का सही उत्तर हो जाएगा एक सिग्मा एक पाई, ठीक है ना, आबंध होते हैं यानी सिंगल बॉन्ड होते हैं। उन्नीस में ग्लूकोज का आणविक सूत्र होता है, ठीक है ना, तो उन्नीस का सही उत्तर हो जाएगा सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न है एल्डिहाइड श्रेणी में यौगिकों को निम्नांकित में कौन क्रियाशील समूह विद्यमान होता है, तो बीस का सही उत्तर हो जाएगा option C bond C H O, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए ग्यारह नंबर फुलेरिन अपरूप है, तो इक्कीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कार्बन। उसके बाद अगला प्रश्न है सी फाइव एच बारह में कितने समावेशी संरचना बन सकते हैं, समावेशी संरचना नॉर्मल आइसो नियो वगैरह यहीं से बनता है, तो बना करके देख लीजिए, अगर कार्बन कार्बन पाँच गो है तो लगभग लगभग मुझे लगता है कि बाईस का सही उत्तर होना चाहिए बी तीन, मतलब नॉर्मल नियो आइसो तीनों बन जाएगा, ठीक है ना, तो तीन बन जाएगा, ठीक है ना।
अब यहाँ पर देख लीजिए कार्बोक्सिलिक अम्ल एसिड समूह कौन है, ठीक है ना। तो तेईस का सही उत्तर हो जाएगा option B bond C O O H, ठीक है ना। अब उसके बाद से तेईस का बी हो गया। अब चौबीस का देखते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न क्या है, निम्नांक निम्नलिखित में कौन युग्म समावयी है। तो चौबीस का चौबीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, हाँ ऑप्शन सी हो जाएगा, C two H five O H, ठीक है ना, और C three A O C H three हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न, निम्न में कौन आयनिक यौगिक है, तो पच्चीस का सही उत्तर हो जाएगा सी ए सी एल टू, ठीक है ना। छब्बीस नंबर, इनमें से कौन से यौगिक सोडियम बाइकार्बोनेट के संतृप्त जलीय विलयन के साथ अभिक्रिया करके फॉस्फाइट के साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त करता है, तो छब्बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी एथेनोइक अम्ल। सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या पूछ रहा है, खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो इसका अर्थ क्या है बताइए। तो सत्ताईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, ठीक है। अब अगला प्रश्न देख लीजिए अट्ठाईस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, तो अट्ठाईस का सही उत्तर हो जाएगा option C, C six H six, ठीक है ना। कार्बन हाइड्रोजन से संयोग कर क्या बनाता है, तो उनतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हाइड्रोकार्बन, ठीक है ना। तीस का सही उत्तर देख लीजिए, कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके क्या देता है, तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी एथाइन देता है। A L four C three के जल अपघटन से क्या बनता है, तो इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मीथेन बनता है। बत्तीस नंबर, पेंटेन जिसका रासायनिक सूत्र सी फाइव एच बारह होता है कि कितने समावयी संरचना बन सकता है। अच्छा, समावयी संरचना वाले जो बार बार क्वेश्चन पूछ रहा है, ये छेड़ रहा है, ये आप समझ रहे हैं समावयी संरचना। देखिए नॉर्मल में होता है कार्बन अगर सीधा श्रृंखला बनाए, ठीक है ना, और नॉर्मल उसके बाद से क्या होता है ना, नियो में क्या होता है ना, सॉरी नॉर्मल हो गया, ये सीधा बनाए, और आइसो में क्या होता है टी बनाए, यानी अब कार्बन यहाँ से फिर घूम जाएगा नीचे की तरफ चला जाएगा, यानी कि ये सीधा गया फिर एगो, यानी टी बनाएगा तो ये नॉर्मल नॉर्मल नहीं रहा, नॉर्मल के बाद ये बन गया आइसो। और नियो में क्या बनता है स्क्वायर, मतलब चरखूटा, मतलब कार्बन देखिए किस तरीके से जाएगा, मैं बता रहा हूँ, देखिए कार्बन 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 चला जाएगा, फिर यहाँ पर ये क्या हुआ कार्बन हो गया, फिर यहाँ पर कार्बन, फिर ये ये वाली कार्बन जो है ना ये ऊपर चला जाएगा, ये कार्बन इधर चला जाएगा, ये कार्बन, मैंने ये श्रृंखला चरकोर श्रृंखला बनाता है, तो इसको हम लोग नियो में रखते हैं। तो सी फाइव एच बारह के कितने समावेशी संरचना बन सकते हैं, तो बत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन बन सकते हैं, नॉर्मल नियो आइसो तीनों बन जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, निम्नांकित में कौन सा एरोमेटिक यौगिक है, तो तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है ना। बेंजीन का अणुसूत्र क्या है लीजिए, मैंने अभी मुंह से निकाला और ये पूछ भी दिया, तो चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा option C, C six H six. यहाँ पर देखिए अगला है, ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध पाए जाते हैं, ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच कितने आबंध है, तो ऑक्सीजन का परमाणु संख्या होता है कितना बताइए, आठ होता है। तो ऑक्सीजन का अगर आठ होता है, आठ, ठीक है ना, तो पहली कक्षा में दो और दूसरी कक्षा में छः, तो इसको दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी, तो दो, तो जाहिर सी बात है कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच द्वि आबंध बनेगा, तो पैंतीस का सही उत्तर लगा दीजिए क्या होगा, बी होगा दो, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लीजिए, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन की परमाणु संख्याओं का अनुपात क्या होता है बता दीजिए। तो छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दो अनुपात, चूंकि एच टू ओ होता है ना तो दो अनुपात एक ही ना होगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए सैंतीस नंबर, सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है, तो सैंतीस का हो जाएगा ए आइसोप्रीन का, ठीक है ना। बस यहाँ पर देख लीजिए निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है, तो बता दीजिए सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु जो दिया गया है उसके हिसाब से, तो अड़तीस का सही उत्तर हो जाएगा कॉपर, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए अभिक्रियाशील मूलक सी डबल बॉन्ड सी वाले यौगिक कहलाते हैं, तो डबल बॉन्ड वाले क्या कहलाते हैं, एल्केन की एल्कीन, तो मैंने बताया था डबल सिंगल बॉन्ड रहेगा तो एल्केन, डबल बॉन्ड रहेगा तो एल्कीन, और ट्रिपल बॉन्ड रहेगा तो एल्काइन। तो अब देख लीजिए आपको जो पड़ता पड़े वहीं आप चुन लीजिए, मतलब जो आपको सस्ता पड़े, ठीक है ना। तो उनतालीस का सही उत्तर हो जाएगा एल्कीन, ठीक है ना। यहाँ पर देख लीजिए bond C O O H अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, तो चालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अम्ल कहते हैं। उसके बाद से बॉन्ड सी एच ओ क्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, तो इकतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एल्डिहाइड कहते हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा। बॉन्ड ओ एच का क्रियाशील मूलक क्या कहलाता है, तो बयालीस का हो जाएगा सी एल्कोहल कहलाता है। फिर उसके बाद से मीथेन के दहन से प्राप्त होता है क्या चीज़, तो तैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद से बात करते हैं एल्काइन, तो एल्काइन निम्नलिखित में से कौन है, तो आपको उसको बना करके देखना पड़ेगा, जो एल्किन एल, एल्केन एल्किन एल्काइन जो ट्रिपल बॉन्ड बनाए उसको। तो यहाँ पर देख लीजिए चौवालीस का सही उत्तर हो जाएगा option C C two H two. यहाँ पर देख लीजिए, अगर मैं दिखाने की भी कोशिश करूँ तो देखिए यहाँ पर छोटा सा इसलिए मैं दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर देख लीजिए दो हाइड्रोजन खर्च करना है, दो हाइड्रोजन कर दिए, यहाँ पर तीनों, यहाँ पर देखिए दो दो चार दो छः और ये दो आठ, यानी कि यहाँ पर कार्बन का अष्टक पूरा हो गया, हाइड्रोजन का भी अष्टक पूरा हो गया, हाइड्रोजन का भी अष्टक यहाँ पर, तो कुल मिला जुला करके ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पर ऑप्शन सी के साथ बन रहा है, तो इसलिए चौवालीस का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए पैंतालीस नंबर, निम्न निम्नांकित कार्बनिक यौगिकों में कौन सा यौगिक एल्काइन है, तो पैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एसिटिलीन। उसके बाद से छियालीस नंबर प्रश्न, एथिन के एक अणु में दो कार्बन परमाणुओं के बीच आबंध की संख्या कितनी होती है, तो छियालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो यहाँ पर है अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर, कार्बन यौगिकों में कार्बन की संयोजकता होती है। आप संयोजकता और संयोजक इलेक्ट्रॉन समझते हैं। देखिए सपोज मान लीजिए सोडियम है, सोडियम, तो सोडियम को अगर अष्टक के हिसाब से सजाएं तो पहली कक्षा में दो और दूसरी कक्षा में आठ, तो आठ तो दस, हालांकि इसका परमाणु संख्या ग्यारह होता है, तो बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन बच गए, एक। तो बाहरी कोष में बचे हुए इलेक्ट्रॉन की संख्या को हम लोग संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहते हैं, और इसको कितना इलेक्ट्रॉन को ज़रूरत है, ठीक है ना, तो उसको कहते हैं उसकी संयोजकता। अब देखिए फिर से समझिए, जैसे कि बाहरी कोष में सपोज बाहरी कोष में कार्बन है, कार्बन का पूछ रहा है कि कार्बन की संयोजकता कितनी, तो पहली कार्बन की संख्या, सॉरी कार्बन की परमाणु संख्या छः होती है, तो पहली कक्षा में दो और दूसरी दूसरी कक्षा में चार, तो बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन बच गए, चार, तो इसकी संयोजकता कितनी हो गई, चार, और संयोजक इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, चार। लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि अब यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, अब बात करते हैं जैसे नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन के साथ होते हैं तो दो पहली कक्षा में और बाहरी कक्षा में पाँच, तो बाहरी कक्षा में बचे हुए इलेक्ट्रॉन संयोजक इलेक्ट्रॉन कहते हैं, और इसको कितना इलेक्ट्रॉन की जरूरत है अपनी अष्टक को पूरा करने के लिए, यानी आठ पूरा करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो इसकी वैलेंसी हो जाएगी, यानी इसकी संयोजकता हो जाएगी तीन, और इसके संयोजक इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, पाँच, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। तो इसके बाहरी कोष में देखिए, अब इसकी कार्बन को चार वैलेंसी हो रहा है, तो इसलिए इसका सैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए मीथेन किसका उदाहरण है, तो अड़तालीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, संतृप्त हाइड्रोकार्बन का, ठीक है ना। उनचास नंबर प्रश्न देख लीजिएगा कि एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इनमें से कौन है, तो आपको उनचास का चुन लेना है ऑप्शन बी, जिसके साथ संयोजक बंधन है, ठीक है ना। पचास का सही उत्तर देख लीजिए, एल्केन में परमाणु कार्बन परमाणु के बीच बंधन का प्रकार कैसा होता है, तो पचास का सही उत्तर हो जाएगा एकल बंधन होता है, ठीक है ना। एल्केन में एकल ना बंधन होता है तो वही चीज़ लगाना है, और एल्कीन में द्विआबंध बनता है और एल्काइन में त्रिआबंध बनता है। इक्यावन में देख लीजिएगा प्रश्न क्या पूछ रहा है कि एथिलीन का आई यू पी एस सी नाम क्या है, तो इक्यावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एथीन, ठीक है ना। बावन नंबर प्रश्न देख लीजिए, एथेनॉल को सांद्र H two S O four के साथ एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है तो क्या बनता है, तो बावन का सही उत्तर हो जाएगा option C, C two H four, ठीक है ना। उसके बाद से तिरपन नंबर प्रश्न देख लीजिए, एसिटिलीन के एक अणु में दो कार्बन परमाणु के बीच आबंध की संख्या कितनी होती है, तो तिरपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना। चौवन नंबर प्रश्न देख लीजिए, सी टू एच सिक्स बोले तो बेंजीन का आणविक द्रव्यमान कितना होता है, तो चौवन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अठहत्तर। प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक यौगिक है, तो पचपन का सही उत्तर हो जाएगा आपका option C N H two bond C O bond N H two, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिएगा प्रथम कार्बनिक यौगिक यूरिया का संश्लेषण किस किसने किया था, तो छप्पन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी वोलर ने किया था, ठीक है ना। संतावन नंबर प्रश्न देख लीजिएगा, जीवन शक्ति के सिद्धांत प्रतिपादन किसने किया था, तो संतावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बर्जिलियस ने। उसके बाद से बात करते हैं अगला प्रश्न, कार्बन यौगिकों में निम्नलिखित में कौन से गुण पाए जाते हैं, तो अंठावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसके क्वथनांक अथवा द्रवणांक निम्न होते हैं, ठीक है ना। उसके बाद से उनसठ नंबर प्रश्न देख लीजिए, कार्बन यौगिकों में तत्वों के संयोग का आधार होता है प्राय, बताइएगा। उनसठ नंबर प्रश्न का देख लीजिएगा, उनसठ का बीस सहसंयोज सहसंयोजकता। उसके बाद से अगला प्रश्न देख लीजिएगा, पॉलीथीन बहुलक है, तो साठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एथिलीन का। उसके बाद से अगला प्रश्न देख लेंगे, निम्नलिखित निम्नांकित में किसकी थोड़ी मात्रा पीने से मृत्यु हो सकती है, तो इकसठ का सही उत्तर हो जाएगा मेथेनॉल का, ठीक है ना। बासठ नंबर पर देख लीजिए, निम्नलिखित यौगिकों में कौन जल में अविलय होता है, यानी कि विलय नहीं होता है, तो आपको बासठ का सही उत्तर चुन लेना होगा ऑप्शन सी एथाइन, ठीक है ना। तिरसठ नंबर प्रश्न देख लीजिएगा जरा, ब्यूटेनॉन का अणुसूत्र C four H eight O किसका क्रियाशील समूह है, तो तिरसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कीटोनिक। अब यहाँ पर दिया गया है संरचना सूत्र में उपस्थित प्रक्रियात्मक समूह क्या है, प्रक्रियात्मक समूह बताना है, तो चौंसठ का सही उत्तर हो जाएगा option B C H O, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पर पैंसठ नंबर प्रश्न पूछ रहा है, फिर वही चीज़ लग रहा है पूछ दिया है, मतलब घुमा फिरा करके उसी से रिलेटेड प्रश्न है, तो पैंसठ का सही उत्तर बता दीजिए, तो ऑप्शन सी बी हो जाएगा C H O. International Union of Pure and Applied Chemistry का संक्षिप्त रूप क्या है, तो आई यू पी एस सी होगा, तो छियासठ का सही उत्तर देख लीजिए आपका आई यू पी ए सी। अब आइए C H three C L का आई यू पी एस सी नाम क्या है, तो पहले ही मतलब आप देख लेंगे कि पूर्व लगने लगने वाला क्लोरीन है, तो आप देख लीजिए इसमें से सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो सड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मेथिल क्लोराइड, ठीक है ना। उसके बाद से बात करते हैं नाइट्रो इथेन का सूत्र है, तो अड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा option B C two H five one N O two. उनहत्तर नंबर प्रश्न क्या पूछ रहा है कि मिथेनॉल का सूत्र क्या होता है, तो उनहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा आपका option C C H three O H. और सत्तर नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि इथेलन का सूत्र है, तो सत्तर का सही उत्तर हो जाएगा option B C H three bond C H O.
तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, एसीटोन का सूत्र क्या है, तो इकहत्तर का सही हो जाएगा कि C H three C O C H three. और बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, जो कि इस चैप्टर का सबसे अंतिम प्रश्न है और कहा जाता है कि अंत भला तो सब भला, तो बहत्तर नंबर का क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। जैसे कि सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, आपको याद रखना पड़ेगा। सिरका हो चाहे नारंगी हो चाहे आम हो चाहे सेब हो या कोई भी अदरक लहसुन प्याज हो, मतलब किसी भी चीज़ में मौजूद अम्लीयता के बारे में पूछ लेता है और आपसे पूछेगा ही पूछेगा। आप याद कर लीजिएगा, मैं कंटेंट वाली वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो बहत्तर नंबर प्रश्न के साथ आप बताइए कौन सा उत्तर होगा। तो सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो बहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एसिटिक अम्ल। तो फाइनली यहाँ पर होता है आपका पूरे फोर्थ चैप्टर, यानी बोले तो केमिस्ट्री के जितने चैप्टर हैं उसका सभी के सभी ऑब्जेक्टिव इसमें हम समाप्त कर दिए। और मुझे लगता है कि ये ऑब्जेक्टिव आप देखे होंगे तो आपको अपने नॉलेज की लेवल की पहचान हुई होगी। अगर हो सकता है कुछ नए क्वेश्चन मिले होंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, और आपको जब सीखने को मिला होगा और आपके साथ ऐसी घटनाएँ हुई होंगी तो आपके दोस्तों के साथ भी जरूर ऐसा होता होगा। और हो सकता है कि आपके दोस्त भी बहुत सारे क्वेश्चन जानने के बावजूद भी कुछ क्वेश्चन से परे होंगे, तो उनके पास जरूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पर हम इसी क्वेश्चन के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।